नमस्कार दोस्तों, अगर आपका या आपकी फैमिली में किसी का भी यूरिक एसिड लेवल बढ़ा हुआ है या उस कारण से जॉइंट में प्रॉब्लम होती है, पेन सहना पड़ रहा है, तो ये बहुत ज़रूरी है कि आपको मालूम हो कि यूरिक एसिड क्या होता है, उससे क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, वो क्यों हमारी बॉडी में बढ़ता है और ऐसी कौन सी मिस्टेक्स हैं, गलतियां हैं जो हमें बिल्कुल नहीं करनी चाहिए ताकि हम अपने यूरिक एसिड लेवल को मेंटेन करके रख सकें। और ये Naturally पूरी तरह से संभव है। ध्यान रखिएगा, 95% या 95% से ज्यादा केसेस में आपको दवाई लेने की कोई जरूरत नहीं है यूरिक एसिड का लेवल कम करने के लिए। सिर्फ छोटी-मोटी लाइफस्टाइल चेंजेस करने हैं, कुछ खाने की चीजें हैं जो अवॉइड करनी है और सिर्फ इतनी सी कोशिश करके आप यूरिक एसिड की प्रॉब्लम से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। तो आज के वीडियो में हम जानेंगे कि यूरिक एसिड क्या होता है, यूरिक एसिड कुछ लोगों की बॉडी में क्यों बढ़ता है, यूरिक एसिड के बढ़ने से क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, अगर यूरिक एसिड बढ़ गया है तो कौन से फूड आइटम्स हमें बिल्कुल नहीं खाने चाहिए ताकि हमारा यूरिक एसिड फ्लक्चुएट ना हो और रेंज में रहे। और इस वीडियो के अंत में मैं आपको तीन बहुत अमेजिंग टिप्स देने वाली हूं जिसको अगर आप फॉलो करोगे तो आपका uric acid level magically range में आ जाएगा, गाउट की प्रॉब्लम भी आपकी ठीक हो जाएगी, 100% एफिशिएंट सोल्यूशन मिलेगा आपको गाउट की प्रॉब्लम का। तो हमारे साथ इस वीडियो में अंत तक बने रहिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके YouTube चैनल में जिसका नाम है My Expert Doctor. मैं आपकी health guide doctor Shalini Singh Salunke. अगर आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो आप ये अभी तक जान ही चुके होंगे कि हम यहाँ आपको आपकी health से जुड़ी सारी प्रॉब्लम्स के सोल्यूशन देने की कोशिश करते हैं। तो चलिए आज के वीडियो को शुरू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि यूरिक एसिड की प्रॉब्लम से सोल्यूशन कैसे मिल सकता है। तो पहले ये समझना पड़ेगा कि यूरिक एसिड होता क्या है। यूरिक एसिड हमारी बॉडी में एक नॉर्मल कंपाउंड होता है जो प्यूरिन नाम के एक कंपाउंड के ब्रेक डाउन या टूटने से बनता है। अब ये प्यूरिन क्या है? तो हम जो भी खाना खाते हैं उस खाने में प्यूरिन होता है। ये प्यूरिन हमारी बॉडी में जाता है उस खाने के साथ और वो हमारी बॉडी में ब्रेक डाउन होता है, टूटता है और यूरिक एसिड में कन्वर्ट होता है। ये यूरिक एसिड आमतौर पर हमारी बॉडी में किडनी के थ्रू एक्सक्रीट या रिमूव कर दी जाती है यूरिन के फॉर्म, यूरिन के साथ में। तो नॉर्मल कंडीशंस में यूरिक एसिड का प्रॉब्लम हमें बिल्कुल नहीं होता है, सब कुछ वेल मैनेज रहता है। पर किसी कारण से अगर हमारी बॉडी में यूरिक एसिड का बनना ज्यादा हो जाए और रिमूवल, एक्सक्रीशन कम हो जाए तो इस इम्बैलेंस के कारण यूरिक एसिड लेवल बढ़ा हुआ हमारे ब्लड में दिखता है। जब ये यूरिक एसिड हमारे ब्लड में बढ़ता है तो ये क्रिस्टलाइज होता है और क्रिस्टलाइज होकर हमारे जॉइंट्स में या हमारे जोड़ों में डिपॉजिट होने लगता है, जिसके कारण जोड़ों में दर्द, सूजन, रेडनेस और स्टिफनेस, अकड़, ये सब डेवलप होता है, जिसको हम बाद में gouty arthritis के नाम से भी जानते हैं।
तो अब प्रॉब्लम ये है, अब पॉइंट ये है कि यूरिक एसिड जो है ये इम्बैलेंस होता क्यों है? तो इस हाइपर यूरिसेमिया के बेसिकली दो कारण हैं। पहला, यूरिक एसिड बन ज्यादा रहा है, तो बनेगा कब ज्यादा? जब हम ऐसे फूड प्रोडक्ट्स लेंगे जो ज्यादा मात्रा में जिसमें प्यूरिन होता है या हाई प्यूरिन फूड प्रोडक्ट्स। तो जब इनका कंजम्पशन हम ज्यादा लेंगे तो प्यूरिन ज्यादा बनेगा, प्यूरिन बनेगा तो यूरिक एसिड भी ज्यादा बनेगा। अब दूसरा फैक्टर होता है कि अगर हमारी किडनी बराबर काम नहीं कर रही है या पानी हमारे शरीर में कम है तो इस कारण से बने हुए यूरिक एसिड का रिमूवल बड़ा बराबर नहीं हो पाता या कम होता है। तो कुछ केसेस में हाइपर यूरिसीमिया जो है वो जेनेटिकली डिफाइंड होता है, मतलब अनुवांशिक तरीके से डिफाइंड होता है या आता है। बट मैक्सिमम केसेस में इसके होने का कारण होता है कि हमारी लाइफस्टाइल बराबर नहीं है, इनएडिक्वेट या फॉल्टी लाइफस्टाइल है, और दूसरा हमारे खाने में हाई प्यूरिन फूड जो है वो बहुत ज्यादा आ रहा है। सो, अगर आप इन फूड आइटम्स को या हाई प्यूरिन फूड आइटम्स को अपने डाइट से हटा देते हैं तो आपकी 80% प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, क्योंकि प्यूरिन आपकी बॉडी में कम आएगा तो यूरिक एसिड भी कम बनेगा। तो चलिए एक एक करके देखते हैं कि ये हाई प्यूरिन फूड आइटम्स कौन-कौन से हैं और इनको अपने डाइट से, अपने रूटीन से हटा देते हैं। चलिए देखते हैं। सो लिस्ट में पहला नाम आता है शुगरी बेवरेजेस या सोडास का। तो ये जो मीठे पेय पदार्थ होते हैं, ड्रिंक्स होते हैं, ये बहुत ही एम्प्टी कैलोरीज होती है, इसमें कार्ब्स और कैलोरीज बहुत ज्यादा होता है और, और कोई भी प्रकार के न्यूट्रिटिव एलिमेंट्स नहीं होते। इस कारण से शुगर या फ्रुक्टोज जो है ये बहुत कम टाइम में बहुत ज्यादा मात्रा में हमारी बॉडी में रिलीज होती है। उसके कारण बहुत सारा प्यूरिन बनता है और हमारी बॉडी को बहुत सारा यूरिक एसिड एक साथ बन, बन जाता है हमारी बॉडी में, जिसको ब्रेक डाउन करने का टाइम हमारी बॉडी को नहीं मिल पाता। इस कारण से स्टडीज में भी देखा गया है कि जो लोग दिन में दो से ज्यादा कैन या ड्रिंक्स लेते हैं सोडास के या कोल्ड ड्रिंक के पर डे में, उन लोगों में गाउट के फ्लेयर अप्स बहुत कॉमन देखने को आए हैं। तो ये जो बेवरेजेस हैं, शुगरी बेवरेजेस में कौन-कौन सी चीजें इंक्लूड होती हैं, तो आपकी सोडा हो गया, एनर्जी ड्रिंक जो हो गया, स्पोर्ट्स ड्रिंक्स हो गया, कॉफी अगर आप स्वीट कॉफी या कोल्ड कॉफी आप बहुत ज्यादा पी रहे हो, तो ये सारी चीजें इसमें एडेड होती हैं। तो लिस्ट में दूसरा नाम आता है फ्रूट्स या फ्रूट जूसेस का। अब आप बोलोगे फ्रूट जूसेस तो हेल्दी हैं, तो पहले पूरी बात सुन लीजिए। फ्रूट जूसेस में फ्रुक्टोज नाम का शुगर क्वांटिटी कंटेंट होता है और ये जो फ्रूट जूसेस हैं इसमें फाइबर कुछ नहीं होता, सिर्फ हाई लोड ऑफ शुगर होता है, फ्रुक्टोज होता है, इसका ग्लाइसेमिक लोड बहुत ज्यादा होता है। तो अगेन थोड़े से टाइम में बहुत ज्यादा क्वांटिटी में यूरिक एसिड आपकी बॉडी में बन जाएगा और उसको निकलने का टाइम कम मिलेगा। तो अगर आपको यूरिक एसिड की प्रॉब्लम है या गाउट की प्रॉब्लम है तो फ्रूट जूसेस को पीना आपको बिल्कुल बंद कर देना चाहिए।
अब जहां तक सवाल आता है फ्रूट्स का, तो फ्रूट या होल फ्रूट जो आप लेते हो उसमें फ्रूक्टोज के साथ साथ थोड़ा पानी भी होता है, फाइबर भी बहुत ज्यादा होता है, न्यूट्रिटिव अदर न्यूट्रिटिव कंटेंट भी होते हैं, जिसके कारण फ्रुक्टोज का रिलीज जो है वो स्लो होता है कंपेयर टू फ्रूट जूसेस। तो अब आप पूछोगे कि तो क्या फ्रूट भी नहीं लेना चाहिए, फ्रूट जूसेस भी नहीं लेना चाहिए, तो क्या पूरा ही फल बंद कर देना चाहिए? तो ऐसा बिल्कुल नहीं है। फ्रूट जूसेस तो आपको हंड्रेड परसेंट बंद कर देने चाहिए, पर फ्रूट्स के health बेनिफिट्स ऑल टुगेदर बहुत ज्यादा हैं, तो आप पूरी तरह से उनको डाइट से हटा दोगे तो वो भी अच्छा नहीं होगा। बेहतर ये है कि आप फ्रूट्स कंज्यूम करो, मॉडरेशन में कंज्यूम करो, दिन के टाइम में लो, और हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले जो फ्रूट है जैसे कि एप्पल, वाटरमेलन, मैंगोज, अंजीर हो गया, ये आप कम कर दो। उसकी जगह पे सिट्रस फ्रूट्स जो है जैसे कि ऑरेंज हो गया, मौसम्बी है, पाइनएप्पल है, इसकी क्वांटिटी आप इंक्रीज कर दो। लिस्ट में तीसरा नाम आता है प्रोसेस्ड Food का या रिफाइंड Food का। रिफाइंड Food और प्रोसेस्ड Food जो होता है इसमें ग्लाइसेमिक लोड और ग्लाइसेमिक इंडेक्स ये दोनों ही बहुत ज्यादा मात्रा में होता है। अचानक से शुगर और कार्ब बहुत ज्यादा मात्रा में आपके ब्लड में निकलेगा और यूरिक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा, यूरिक एसिड का लेवल बढ़ जाएगा। तो इसमें से कौन-कौन से आइटम्स आते हैं प्रोसेस्ड Food में? हमारा पास्ता हो गया, white bread, candies, cakes, cookies, pastries, chips, ice cream, frozen dessert, fast food, लगभग वो सारी चीजें जो हमको बहुत पसंद है आज के टाइम पे। पर ये सारी चीजें जो हैं रिफाइंड Food प्रोडक्ट्स जो हैं, प्रोसेस्ड Food प्रोडक्ट्स जो हैं, ये सिर्फ गाउट ही नहीं कराते, इसके अलावा बहुत सारी health प्रॉब्लम्स में आपने इनका नाम सुना होगा। डायबिटीज हो गया, ओवर वेट या ओबेसिटी हो गया, हार्ट प्रॉब्लम है, कैंसर है। तो एक्चुअली ये सब बहुत डेंजरस चीजें हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप इसको कंप्लीटली अपने डाइट से कट ऑफ कर पाओ तो बहुत ही अच्छी बात है, बट अगर कंप्लीटली कट ऑफ नहीं कर पाते हो, आपको बहुत पसंद है ये खाना, तो एटलीस्ट इनका इंटेक लिमिट में कर दो, मंथ में एक बार या दो बार, उससे ज्यादा नहीं, और क्वांटिटी में भी कम। अब लिस्ट में चौथा नाम आता है मीट या सी Food का। किसी भी तरह का जो मीट या एनिमल बेस्ड प्रोडक्ट है उसमें प्यूरिन की क्वांटिटी बहुत ज्यादा होती है, तो उसको ऑल टुगेदर अवॉइड करना ही सही होता है। अब इसमें जो रेड मीट है, ऑर्गन मीट है, इसको तो बिल्कुल ही मत खाइए, पर इसके अलावा जो चिकन है, कुछ तरह की फिश हो गई, सैल्मन फिश हो गई, प्रॉन्स है, क्रैब, सैल्मन, ऑयस्टर, लॉबस्टर, ये सारी चीजें आप मॉडरेशन में कंज्यूम कर सकते हो, दिन के टाइम पे कंज्यूम करना है और ज्यादा क्वांटिटी में नहीं खाना है। पांचवा आता है हमारा दाल, जो दाल है, लेग्यूम्स है। अब दाल जो है ये वेजिटेरियंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स ऑफ प्रोटीन होता है, तो इसको कंप्लीटली रिमूव तो नहीं किया जा सकता, बट अनफॉर्चुनेटली कुछ ऐसी पल्सेस होती हैं जिनको हम हाई प्यूरिन Food की कैटेगरी में डालते हैं।
जैसे कि उड़द दाल हो गई, चना दाल, मसूर दाल, चना छोले हो गए, राजमा हो गया। ये सारी चीजें आपके प्यूरिन लेवल को बहुत ज्यादा होता है इनमें और आपकी बॉडी में यूरिक एसिड लेवल बहुत ज्यादा बढ़ा देती है। पर अगर आपको ये दाल वगैरह कंज्यूम करना ही है तो इनकी क्वांटिटी कम रखेंगे। इनके अलावा जो अभी मैंने मेंशन किया उसके अलावा और भी कोई दालें हैं तो वो आप सब खा सकते हो। तो सिक्स कैटेगरी आती है, कुछ ऐसी भाजियां होती हैं, वेजिटेबल्स होती हैं जिनमें प्यूरिन की क्वांटिटी ज्यादा होती है, जैसे कि पालक हो गया, फूल गोभी या कॉलीफ्लावर है, बीटरूट है, भिंडी है, बैंगन है, इनमें प्यूरिन लेवल ज्यादा होता है तो इनको भी आप या तो मत खाइए या मॉडरेशन में खाइए। सेवंथ पॉइंट है अल्कोहल। अल्कोहल जो है इसको पीने से कई सारे health की प्रॉब्लम्स होती है और उस बड़ी सी लिस्ट में एक और प्रॉब्लम ऐड हो गया जो कि है गाउट। तो अगर आप अल्कोहल इंटेक लेते हो तो अचानक से यूरिक एसिड लेवल में फ्लक्चुएशन, शार्प फ्लक्चुएशंस होते हैं, जिसके कारण गाउट फ्लेयर या गठिए का जो अटैक है उसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ जाती है। तो अगर आप गाउट की मेडिसिन ले रहे हो या आप लो प्यूरिन डाइट फॉलो कर रहे हो तो अल्कोहल बिल्कुल भी नहीं लेना है। अल्कोहल की कैटेगरी में सिर्फ वाइन है जिसको लो प्यूरिन बेवरेज में डाला, कैटेगरी में डाला गया है। तो अगर आप चाहो और एकदम ही जरूरी है तो आप वाइन ट्राई कर सकते हो, बट वो भी मॉडरेशन में ही लेना है। एट्थ और लास्ट है हमारी कैटेगरी में यीस्ट या यीस्ट के प्रोडक्ट्स। तो कुछ ऐसे फूड प्रोडक्ट्स होते हैं जिसमें यीस्ट या यीस्ट के एक्सट्रैक्ट्स यूज किए जाते हैं, ये हाई इन प्यूरिन होते हैं। इनमें से बने हुए फूड जैसे कि हमारा ब्रेड हो गया, पिज्जा डो हो गया, soya sauce, frozen dinner, salty snacks और कुछ फूड मेडिसिन मेडिकल सप्लीमेंट्स भी होते हैं। ये सारी चीजें जो यीस्ट या यीस्ट एक्सट्रैक्ट से बनी है ये हमें नहीं खानी होती है। सो आई होप ये पूरी फूड आइटम्स की लिस्ट आपने बना के रख ली होगी। अब आपको कोशिश ये करनी है कि इनमें से आप या तो कुछ भी मत खाओ, या अगर खाना है जरूरी है तो कम क्वांटिटी में खाओ, या आपकी यूरिक एसिड की प्रॉब्लम को बहुत ज्यादा मात्रा में सॉल्व कर देगा। पर इन फूड आइटम्स को न खाने या रेस्ट्रिक्टेड क्वांटिटी में खाने के साथ साथ कुछ और भी होता है जो आपको करना होता है ताकि आपकी गाउट की प्रॉब्लम अच्छी तरीके से सॉल्व हो जाए और बेहतर रिजल्ट आपको मिले। तो इस वीडियो की स्टार्टिंग में मैंने आपको एक प्रॉमिस किया था, चलिए अब उस प्रॉमिस को पूरा करने का टाइम आ गया है। मैं आपको बताने जा रही हूँ तीन अमेजिंग टिप्स जो अगर आप इन रेस्ट्रिक्टिव फूड आइटम्स के साथ में फॉलो करोगे तो आपको आपकी गाउट की प्रॉब्लम में मैजिकल रिलीफ मिलेगा, आपका यूरिक एसिड लेवल भी अच्छा खासा लेवल में आ जाएगा। पर वो तीन अमेजिंग टिप्स देने के पहले मेरी आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है। अगर आपको हमारा एफर्ट, हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो हमें थम्स अप दीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाइए ताकि हमारा जो हेल्दी कंटेंट है वो आपसे मिस ना हो पाए। तो चलिए अब बढ़ते हैं तीन टिप्स की तरफ।
पहला टिप, आपको भरपूर पानी पीना चाहिए, पानी की कमी बिल्कुल नहीं करनी चाहिए। रोजाना तौर पे कम से कम आपको 8 से 12 ग्लास पानी जरूर पीना चाहिए। स्पेशली अगर आपने हाई प्यूरिन डाइट कंज्यूम की है, ऐसे फूड आइटम्स लिए हैं, तो उसके बाद आपको पानी का क्वांटिटी बढ़ा देना चाहिए ताकि आपके गाउट फ्लेयर के जो चांसेस है वो कम हो जाएं। दूसरा टिप, आपको आपका वेट हेल्दी रेंज में रखना है। तो अगर आप ओवरवेट हो, ओबीज हो और गाउट की या यूरिक एसिड की प्रॉब्लम आपको है, तो अगर आप अपना वेट सिर्फ 5% कम करते हो तो उससे आपकी गाउट की प्रॉब्लम में बहुत ज्यादा सिग्निफिकेंट क्वांटिटी में रिलीफ मिल सकता है। साथ ही साथ आपको एक्सरसाइज भी करनी है, क्योंकि एक्सरसाइज करने से आपकी जॉइंट्स जो है वो मजबूत होंगी और गाउट के कारण जो उन पे इम्पैक्ट आया है वो भी कम हो जाएगा, उससे आपके जॉइंट्स को प्रोटेक्शन मिलेगा। तीसरा tip, vitamin C containing food items जो भी हैं वो आपको रेगुलर बेसिस पे अपने डाइट में इंक्लूड करने चाहिए। स्टडीज में देखा गया है कि ये जो विटामिन सी होता है, इसको जो लोग रेगुलरली अपने डाइट में लेते हैं उनको गाउट फ्लेयर की जो प्रॉब्लम है इसका 44% रिडक्शन हो जाता है। सबसे सिंपल तरीका क्या है आपकी डाइट में विटामिन सी ऐड करने का? एक चम्मच नींबू का रस एक ग्लास ल्यूक वार्म वाटर में डालकर रोज पीजिए। ये सिंपलेस्ट तरीका होता है। तो ये तीनों टिप्स आप फॉलो कीजिए। जो हाई प्यूरिन कंटेनिंग फूड हैं उनको, उनके इंटेक को आप लिमिट कीजिए और ये छोटे-छोटे चेंजेस से आपके यूरिक एसिड के लेवल को भी अच्छी तरह वो रेंज में भी आ जाएगा और गाउट की प्रॉब्लम से भी आपको आराम मिल जाएगा, वो भी बिल्कुल Naturally. मुझे उम्मीद है कि ये सारी चीजें बहुत सिंपल हैं, बहुत प्रैक्टिकल हैं, बहुत यूजफुल हैं फॉलो करने के लिए। बट अगर आपको कोई डिफिकल्टी होती है, कोई कंफ्यूजन होता है फॉलो करते टाइम, तो आप कमेंट सेक्शन पे अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो, मैं डेफिनेटली आपको उसका आंसर दूंगी। तो आज के लिए बस इतना ही। मुझे उम्मीद है कि ये सारी टिप्स फॉलो करने के बाद आपकी गाउट की और यूरिक एसिड की प्रॉब्लम बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आपको उस जॉइंट पेन के कारण जो एडवेंचर स्पोर्ट्स आप नहीं कर पा रहे थे या जिंदगी के एडवेंचर्स का मजा नहीं ले पा रहे थे, अब ऐसी कोई प्रॉब्लम आपको नहीं होगी। इसी नोट पर आज का वीडियो हम खत्म करते हैं। इसी तरह के इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ हम फिर आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, अपना ख्याल रखिए और हेल्दी रहिए।